असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूं सुहेल जफर आप देख रहे हैं डियेक्शन साथ का बात आज हम आपको अपने डियेक्शन साथ का बाद सेल सेंटर पे लेकर आज हम आपको डाक्टर अब्दुला साब से मिलवाएंगे उनका थोड़ा सा इंटर्वी लेंगे उनसे हम पूछेंगे के डियक्सन जो प्रोडेक्ट है वो क्या चीज है उसके बारे में थोड़ी सी मालूमात देंगे वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं अपने वीडि प्रोडेक्ट जो है वो क्या है अड रिएक्शन दोस्तो एक मलेक्षीं कंपनी है जो रिसर्च प्रोडेक्स करती है नीट्रेल नीट्र democrats फूड्स के ओपर नेच्रल जड़ी बूटी के ओपर और हेल्थ के ओपर ज्यादा काम करती है जिसमें बहुत मुक्तलिफ किसम की रिसर्च है जिसमें सबसे पहले बड़े नमबर पर गाइनो डर्मा लुसी टर्म जो खुंबी है जो लिंगजी भी कहते है इसके ओपर बहुत सबते हैं मुजी मरज से बृट सब्सक्राइब कि और है मुझी मरज मेथ होती है जिसमें मसलें IN कैंसर है ब्लैन कैंसर है भी प्रेंट record टीमर हैं जा हुआ या बालाइज उसको शुगर का मसला है या और कोई हैल्थ के हवाले से बहुत से मसाइल होते हैं तो ये बाड़ी को बैलस करता है और इसमें नेचरल कुदरती तोर पर केमिकल सपाए जाते हैं जो जिरो परसंट हामफुल है कोई नुकसान नहीं देते हैं इसका कोई साइट नहीं होता तो जैसे जैसे इनसान काता रहता है इनसान पर्फेक्शन की तरफ चलता जाता है और अपनी मुजी मर्जूं से जान चड़ा लेता है बैसिकली ये डियेक्शन की रिसर्च है प्रोडर्ट्स है और बैसिकली मलेशियन कंपनी है मलेशिया में इसका प्लांट है मलेशिया से प् ये से ताइट है ये इस के फाइड एक प्रड़ेक्ट आपने लाइफ स्टाइल ये अगर देखा जाये तो इसके फाइदे ही फाइडे हैं क्योंकि एकने प्रूड है ये दवाई भी नहीं है और इसको ऐसे खूराक के तोर पे इनसान अपने को शामनकर ले और दोडनiego कर ड़ायूं की जगह बी अगर इस्तमाल करता है तो ऐसे खूराक के तोर पे इस्तमाल कर ले ताकर उसको आने वाले ताइम में किसी भी दवाई की जरूरत ना पड़े इसके नुकसानात नहीं है कोई भी यानिके यह नेचरल फूड है यह हर बंदा खा सकता है इवन देन एक दिन का बच्चा भी खा सकता है और एक प्रेगनेंट वोमन भी खा सकती है और सेफटी है सेफ साइड है कोई इसका नुक्सान नहीं ये बाडी को बैलस करता है और बाडी के अम्यून सिस्टम को डिवेल्प करता है वीकनिस को दूर करता है और बाडी की जो डेली रॉक्वार्मेंट्स या न्यूटेशन जो फूड की जरूरत होती है जो हम डेली काते हैं उसकी रॉक्वार्मेंट्स को ये ड बिमारियों से पाक रहता है और इस तरीके से अल्छा उसको एक लंबी उमर की अमीद देता है और यह डी एक्सिंग बिसिकली यानि के आल ओर दी वर्ल्ड में इस वक्र दो काम कर रही है और है पर इसको फौन एनल पाम करें हेल्थ जासे आने मले चैलेंज में हमारे पास बहुत से मसाइल है मैसलнов फौ्ति फॉति फॉती फाइव यह उता हैं में को शुगर ऋचाजाता बारह BIG साथ को जैता है रुद्द होटा है है बारह से होगता हैं तो कि को युथ से स्पराइब्स रहता है इसका से जीरेव साईटक्ट है अब इसको जितरा मिदाया झाहिए अपनी पसली के मताबक आपनी पॉक्त के मताबक काए और इसका कोई साईट नहीं हर बंदा का एक दिन का बच्छा भी खा सकता है साउसाल का बज़ुर्गी भी खा सकता है और किसी चीज़ पर यह काम कर रही है एक्चुली डी एक्षन हंडर परसंट हेल्थ के हवाले से ही काम करती है लेकिन हेल्थ में मुख्तलिफ इसके यूनिट है एक है नूट्रिशन फूड सप्लिमेंट जिसके अंदर गान्यो डर्मा आता है स्पारॉलिन आते काडिसेब आती है और दूसरे नु capabilities में हमारे सिरप आ जाते हैं जैसे नोनी जूस है कौकोजे हैं लिंगजी बलेक कॉफी है थ्रीन वन है काडी सेप है how काफी है ृस तरीके के इसके लावा कॉस्मेटिक्स है है कास्मेटिक्स हमारी हाईली क् Patient की हाईली कॉंपनिया की स्ट्रेंडर कंपनी इस वर्डमन वन यान मानी जाँ रही है उसके काप उप्रीचिन सें कॉस्मेटिक्स का काम लिए इसके लावा हूम एमिप्लाइंस भी इस वक्त हैं लेकिन वह पाकिस्तान में नहीं है होम अमपलाईंस यॉरप में चल रहे हैं जिसमें प्रेशर कुपकर है और इसके स्टीमर है इस तरह की चीज़े हैं इसके लावा है डेंटरिंट यानि के किचिन की चीज़ें के इस्तमाल करने के लिए जिसमें साबन आगया सर्फ आगया और इसके क्लिंसिंग की चीज़ें इस तरह की चीजे मुख्लिफ यूनट हैं, यानिके डी-ेक्स आखने में बहुत ज्यदा प्राज़ेशन लेकर तमाम की तमाम जो आने वाले टाई में हेल्थ रिलेटेड प्राजेट्स हैं हेल्थ को प्रवोड करते हैं हेल्थ से रिलेटेड हैं हैल्थ यानिके आ को मदे नजर रखके सरा ये काम किया जाता है और हैल्थ ही आ इंसान को बहतर से बहतर पर्मोड करती है बहुत बहुत शुक्रिया डाउटर अब्दूल्भा साब आज डियाचन प्रोडक्स के हमें धेर सारी इंफार्मेशन मिली है आपसे शुक्रिया जुर्फकार भाई आपने मुझे जामा दे कुछ है मैं उसे आपने इंटरस्ट शो किया डी-एक्सन के बारे में एक्चुली हमने जो डी-एक्सन साथवाद का जो चैनल बनाया है वो डी-एक्सन की इंफॉमेशन हेल्थ किप्स के हमाले से दोस्तों को गाइड करने के लिए और पुरी दुनिया में उसे डी-एक्सन चैनल की हैल्थ के लिए ओने डी-एक्सन चैनल तिकरिबन था में तुमाम दोस्तों के लिए ताकि इससे अस्तफादा हासल कर सके और इस डी-एक्षिन चैनल में हमने इस नियत से बनाया है कि जो दोस्त डी-एक्षिन के प्राड़र्ट खाने के बाद अब फाइदा उठा चुके हैं कुछ ब्रेन ट्यूमर के ब्रेस्ट कैंसर के लोग ठीक हो चुके हैं डाप्टीज शूगर को अपना कंट्रोल कर चुके हैं इसके लावा फालज के और अपने बहुत सी मुझी मर्जू से नजात पाचुके और इस वकट आपने एक अच्छी लाइफ गुजा रहे हैं उनके तमाम के इंट्रू हम इस डी एक्सन चैनल के ओपर शेयर करेंगे मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है जो डी एक्सन के साथ रिलेटेड है या जो भी डी एक्सन की वीडियो देख रहे हैं हमारे इस डी एक्सन साथकबाद के चैनल को सबस्क्राइब लाजमी करें ताके आपको हर जो भी हम नई वीडियो बना रहे हैं ताके आपके पास पहुंच सकें और आप उससे ज्यादा से ज्यादा फाइदा हासल कर सकें घर बेठें तमाम दोस्तों को इस डी एक्सन के हवाले से इन्फरमिशन देना जाते हैं हैल्थ टिप्स के हवाले से और जितने भी टेस्टीमोनियल है जो लोग ठीक हुए हैं जैसे ब्रेन ट्यूमर का केस ठीक हुआ ब्रेस कैंसर का ठीक हुआ, फालज का ठीक हुआ, गैंगरीन का ठीक हुआ, पिते की पत्री निकली, गुर्दे की पत्री निकली और इस किसम के जितने भी पेशिट हमारे डी एकसिन साथकाबाद के सेंटर से लोग ठीक हुए, या खा रहे हैं, या फायदा उठा रहे हैं, उम तमाम के इंट्रू हम शेयर करेंगे, लहाजा आप डी एकसिन साथकाबाद चैनल को प्रिसकाइब करें ताके आपको गरबेट डी एकसिन के प्राड़िट की इंफरमेशन मिलती रहें और आप उसको सुनने के बाद इस्तफादा असल कर सकें और अपने दूसरे दोस्तों को भी डी एकसिन के बारे में इंफार्म करें, हो सकता किसी की जिन्दगी बदल जाए, किसी का लाइफ स्टाइल को चेंज कर ले और हमेशा के लिए वो तंदरूस्त हो जाए, शुकरिया जी जुल्फकार भाई आपने मझे टाइम दिया और डी एकसिन चैनल के बारे में मुझे से पूछा तो आपने, तो शुकर गजार हूँ, सुहिल जफर्स भाई आपका भी और जुल्फकार भाई आपका भी, मैं आ अपने चैनल पर डाक साब चे रोज मुलाकात होए गरें कि डाक साबसे मुख्री प्रडेक्ट लेख जो हैं इनफरमरेशन लिया करेंगे और अपने चैनल डी एकसिन साथका पाल पर अपड़्ोड़ किया करेंगे, आप सब दोस्तों को जो है, ज्यादा ज्यादा अपने में उम्हाइब करें उम्हाइब करना उबाया तो यह receptive कि अगलि को मालूमत नदी और इसंद करें में और दोट ही मैं हब्डाइब करें जो है शिपिंग चार्जिस दिरने पड़ेंगे उसके लावा अजाफी चार्जिस कोई नहीं है अगर आप साथ कबाद सेल सेंटर से लेंगे तब भी आपको वही रेट मिलेगा जो कंपरी का रेट होगा इससे कोई अजाफी चार्जिस मिलेंगे फिर मिलेंगे एक नई कि येगा अलाहाफीज।